Hello everyone, welcome back to the channel Last Minute Revision with RSM and here I am back with another video. So आज हम डिस्कस करेंगे about the subject of Financial Accounting. अगर Financial Accounting में FA में अगर किसको TYBCOM SEM 5 में kt है तो ऐसे कौन से चैप्टर्स है जिसके ऊपर आपको सबसे पहले फोकस करना है और उन सारे चैप्टर्स के लिए अगर आपको कोई भी चीजें में डाउट रहेगा तो आपको क्या करना है, और इन सारे चैप्टर्स में अगर आपको कुछ भी नहीं आता होगा तो भी आपको क्या करना है, सारी चीजें मैं आपको बताने वाला हूं। तो चैनल के साथ जुड़े रहे और अगर आप पहली बार को इस वीडियो को देख रहे हो तो चैनल को subscribe कर ले, because ऐसे ही last minute revision related videos आपको इस चैनल पे जो है वो मिलते रहते हैं। अगर हम Financial Accounting की बात करें तो देखो बहुत बड़े-बड़े चैप्टर्स है, आपको सेम 5 में kt लगी है, इसका मतलब आपने ये सारे चैप्टर्स के ऊपर कहीं ना कहीं ध्यान नहीं दिया है या फिर आपने इस एग्जाम को लाइटली लिया है। तो अगर आपको अभी वाले जो सेम 5 की जो एडिशनल एग्जाम होगी, atkt की एग्जाम होगी, वो अगर आपको क्लियर करनी है तो सबसे पहला रास्ता आपको ये करना है कि मैंने जैसे लास्ट लेक्चर में भी डिस्कस किया था कि आपको सबसे पहले आपका सेम 5 का जो पेपर आपने अटेम्प्ट किया था उस पेपर को ध्यान से देखना है और आपको उस पेपर से रिलेटेड क्वेश्चंस को सॉल्व करना है। अब ये पेपर को क्वेश्चंस को सॉल्व करने के लिए मैं आपको वीडियोस देने ही वाला हूं, तो डरना बिल्कुल भी नहीं है। सारे वीडियोस आपको इस चैनल पे धीरे-धीरे मिलते रहेंगे और एग्जाम तक आपको बहुत सारा मटेरियल मिलने वाला है, तो जुड़े रहे और last minute revision with RSM का ऐप भी डाउनलोड कर ले, सब कुछ डिस्क्रिप्शन में अवेलेबल है। अब अगर हम बड़े टॉपिक्स की बात करें तो देखो सबसे पहला टॉपिक है हमारा इंटरनल रिकंस्ट्रक्शन, वो एक बड़ा टॉपिक है। दूसरा हमारा चैप्टर है फाइनल अकाउंट्स का, वो भी एक बड़ा अच्छा चैप्टर है। फिर एक चैप्टर है जिसमें काफी ज्यादा वर्किंग नोट्स बनते हैं, काफी ज्यादा कैलकुलेशंस होते हैं, and that topic is called as investment accounting. तो इन्वेस्टमेंट अकाउंटिंग रहा, इंटरनल रिकंस्ट्रक्शन रहा, फाइनल अकाउंट्स रहा, और एक छोटा सा टॉपिक है जिसमें अगर आप वर्किंग नोट सही से बना लोगे तो आपका जो है वो उसमें फुल मार्क्स आने के जो है वो चांसेस जो है वो बढ़ जाते हैं, and that topic is called as buyback of equity shares. तो बेसिकली इन चैप्टर से ही आपको क्वेश्चंस पूछने वाले हैं पेपर में। अगर इन चैप्टर से क्वेश्चंस पूछने वाले हैं तो भले आपको ये सारे चैप्टर्स नहीं आते होंगे, तो आपको फोकस क्या करना है, आपको सबसे पहले फाइंड करना है कि आपको इसमें से कौन सा चैप्टर इजी लगता है। देखो अगर मुझे इंटरनल रिकंस्ट्रक्शन चैप्टर इजी लगता है तो इसका मतलब ये नहीं कि आपको भी इंटरनल रिकंस्ट्रक्शन चैप्टर इजी लगेगा। आपको जो है वो अपने बेसिस पे फाइंड करना है। मैं ऐसे क्यों कह रहा हूं, because हमको अभी सिंपल लॉजिक फॉलो करना है, हमको इस एग्जाम में स्कोर करने के बारे में सोचना भी नहीं है। हमको इस एग्जाम में सबसे सिंपल मेरा लॉजिक एक ही है कि हमको इस एग्जाम में atkt clear करने के बारे में सोचना है। तो atkt clear करने के लिए सबसे पहले ऐसे टॉपिक्स को आप ढूंढो जो आपको सिंपल लगते हैं।
अगर आपको इंटरनल रिकंस्ट्रक्शन की जर्नल एंट्रीज डिफिकल्ट लगती है तो आपको इंटरनल रिकंस्ट्रक्शन को बाद में सॉल्व करना है। सबसे पहले हमको क्या सॉल्व करना है, इन्वेस्टमेंट अकाउंटिंग अगर आपको इजी लगता है तो आप इन्वेस्टमेंट अकाउंटिंग को सॉल्व करें। उसके बाद अगर आपको बायबैक इजी लगता है तो आप बायबैक को सॉल्व करें। उसके बाद बहुत सारे लोग कहते हैं कि फाइनल अकाउंट्स डिफिकल्ट है, फाइनल अकाउंट्स डिफिकल्ट है, बहुत लेंदी है। फाइनल अकाउंट्स एक्चुअली डिफिकल्ट नहीं है, फाइनल अकाउंट सिर्फ लेंदी है। जितना आप उसमें पोस्टिंग करते जाओगे उतने आपको मार्क्स जो है वो मिलने वाले हैं। इसीलिए आपको ऐसे चैप्टर्स के ऊपर फोकस करना है जो टॉपिक्स हमको पोस्टिंग रिलेटेड मार्क्स जो है वो देते हैं। अगर हम इंटरनल रिकंस्ट्रक्शन की बात करें तो there are certain entries in this topic which are fix, वो हमेशा आने वाले हैं, जैसे कि इक्विटी शेयर्स का रिडक्शन, प्रेफरेंस शेयर्स का रिडक्शन, असेट्स का एप्रिसिएशन डेप्रिसिएशन, रिकंस्ट्रक्शन के एक्सपेंसेस पेड, ये सारे कॉमन एडजस्टमेंट्स है। और ये कॉमन एडजस्टमेंट्स कोई भी पेपर में, क्वेश्चन पेपर में क्वेश्चन डाले, ये कॉमन एडजस्टमेंट्स के बिना ये चैप्टर हो ही नहीं सकता है। तो इसके लिए ये सारे एंट्रीज के ऊपर आपको फोकस करना है। अगर आपको लगता है प्रॉब्लम है, चैनल पे बहुत सारे वीडियोस अवेलेबल है और जो आपने पेपर अटेम्प्ट किया वो भी मैं आपको पूरा वीडियो फॉर्मेट में सॉल्व करके देने वाला हूं। तो कोई भी चीजों के बारे में डरना नहीं है, सारी चीजें ध्यान से प्रिपरेशंस करें। लेकिन एक चीज हमेशा याद रखें, जब तक आप प्रिपरेशंस नहीं करोगे तब तक आपकी atkt क्लियर नहीं होगी। इसके लिए हमको ध्यान क्या रखना है, हमको हमारे साइड से हंड्रेड परसेंट देना है, हमको हमारे साइड से प्रिपरेशंस करना है, because ये प्रिपरेशंस न करने की वजह से ही आपको kt लगी है। एक तो आपने पेपर ब्लैंक रखा है, एक तो आपने चीजें अटेम्प्ट नहीं की है, एंड दिस ऑल पॉइंट्स की वजह से आपको kt लगी है। तो वो सारी चीजों को आप एनालाइज करें। सारी चीजें आप अगर प्रॉपरली एनालाइज करेंगे तो आपको ओवरऑल आइडिया आ जाएगा कि क्या-क्या गलतियां आपने की थी वाइल अटेम्प्टिंग द पेपर। तो ये सारी चीजों के ऊपर फोकस करें। वीडियोस आपको टाइम टू टाइम बेसिस पे मिलेंगे। तो Financial Accounting में सबसे पहले दो टॉपिक के ऊपर फोकस करें। एक है हमारा topic that is called buyback of equity shares, दूसरा हमारा टॉपिक है इन्वेस्टमेंट अकाउंट। अभी जिसको इन्वेस्टमेंट अकाउंटिंग पढ़ने में डिफिकल्ट लग रहा है, वर्किंग नोट्स वगैरह डिफिकल्ट लग रहा है, वो फिर इंटरनल रिकंस्ट्रक्शन में शिफ्ट हो सकता है, इंटरनल रिकंस्ट्रक्शन पे शिफ्ट हो जाना। हम टॉपिक तो सारे पढ़ने वाले हैं, लेकिन पहले दो टॉपिक के ऊपर फोकस करें। कोई भी प्रॉब्लम रहेगा प्लेलिस्ट में जाइए, सारे वीडियोज अवेलेबल है। तो हम नेक्स्ट लेक्चर में मिलते हैं और पेपर सॉल्व करेंगे हम TYBCOM SEM 5 का, जो भी आपने अटेम्प्ट किया है, जो आपने अटेम्प्ट करने के बाद आपको kt लगी है, उस सारे पेपर के क्वेश्चंस जो है वो हम यहाँ पे सॉल्व करने वाले हैं। तब तक आपके पास क्वेश्चन पेपर जमा करके रखें। Thank you very much. मैं मिलता हूँ आपको नेक्स्ट लेक्चर में with the paper solving. Thank you, bye bye, take care.